कैमरे डिवाइस का आविष्कार दुनिया में एक बड़ा कदम था। कैमरा से दुनिया का हर एक शख्स परिचित होगा। फोटो खींचने के लिए कैमरा का उपयोग किया जाता है। यादों को तस्वीर बनाकर संजो कर रखने में कैमरा ज़रूरी है। जीवन के खास लम्हों जैसे शादी, जन्मदिन, पार्टी आदि को कैमरा तस्वीर में बदल देता है। कैमरा का आविष्कार होने से पहले चित्र रूपण में पेंटिंग कला का इस्तेमाल होता था। वैसे आज भी चित्रकला प्रसिद्ध है, लेकिन पुराने ज़माने में इसका विशेष महत्व होता था। लोग चित्रकार से अपना चित्र बनवाया करते थे। रंग और ब्रश का इस्तेमाल करके कलाकृतियों को कैनवास पर बनाया जाता था। बाद के समय में कैमरा का आविष्कार हुआ, जिससे किसी भी प्रकार की इमेज को बनाना आसान हो गया। यह मनुष्य की आवश्यकता थी कि कैमरा का आविष्कार हुआ था। कैमरा से ही मूवीज़ का निर्माण संभव हो पाया। शुरुआती कैमरे काफ़ी बड़े हुआ करते थे और इनका आकार एक कमरे के समान होता था। कैमरा आविष्कार होने में सबसे बड़ा योगदान मशहूर चित्रकार लियोनार्डो दा विंसी का था। उन्होंने ही अपने एक प्रयोग से कैमरा की नींव रखी थी। इतिहास में आता है कि वर्ष 1021 में इसकी गणितज्ञ इब्न अल हैसाम ने अपनी लिखी किताब अल मनाजीर में कैमरा जैसे उपकरण का जिक्र किया था। दुनिया का सबसे पहला कैमरा सन 1824 में जोसेफ niepce ने बनाया था। इन्होंने ही दुनिया की पहली photography की थी। niepce ने कांच की प्लेट पर लेवेंडर ऑयल लेप किया और इस प्लेट को सूर्य के प्रकाश में रखा। कुछ घंटों बाद उन्होंने इस प्लेट को लेवेंडर और अम्ल से साफ किया। इसके कारण कांच की प्लेट पर एक नेगेटिव प्राप्त हुआ। niepce ने इस प्रक्रिया को होलियोग्राफ कहा, जिसका अर्थ सूर्य की उपस्थिति में चित्र बनाना होता है। इस कैमरा तकनीक में एक सबसे बड़ी समस्या थी कि फ़ोटो खींचने में काफ़ी समय लगता था। खींची हुई फ़ोटो भी कुछ समय तक ही रहती थी। वैसे कैमरा का डिज़ाइन सबसे पहले सन सोलह सौ पिचासी में जोहन जेहन ने किया था। यह कैमरे का शुरुआती रूप था, क्योंकि अभी कैमरा उपकरण का उत्पादन बाकी था। सन अठारह सौ उनतीस में Louis Daguerre ने दुनिया का पहला व्यवहारिक कैमरा daguerreotype बनाया था। उन्होंने जोसेफ niepce के कैमरे में सुधार करके ही यह कैमरा बनाया था, पर इस कैमरे से फोटो नेगेटिव प्राप्त नहीं होता था। इस प्रॉब्लम को दूर किया विलियम हेनरी फोर्ब्स ने।
जो 1840 में कैलोटाइप नामक कैमरे का आविष्कार किया था। इस कैमरा से एक ही इमेज की कई सारी कॉपियाँ बनाई जा सकती थी। सन 1948 में एडविन लैंड नामक व्यक्ति ने ऐसा कैमरा बनाया था जिससे तुरंत फोटो प्राप्त की जा सकती थी। कैमरे का इतिहास सन 1888 सबसे महत्वपूर्ण वर्ष साबित हुआ। इस वर्ष ईस्टमैन कोडक ने फिल्म कैमरा लॉन्च किया था। इस कैमरा से फिल्म रोल का उपयोग होता था, जिससे करीब 100 फोटो क्लिक की जा सकती थी। इसके बाद से ही मूवीज का दौर शुरू हुआ था। दुनिया का पहला डिजिटल कैमरे का आविष्कार सन 1975 में स्टीवन सेशन ने किया था। इस digital camera से केवल 0.01 मेगापिक्सल की ब्लैक एंड व्हाइट फोटोज ही क्लिक की जा सकती थी। वैसे यह कैमरा मार्केट में कभी आया ही नहीं। आम लोगों के लिए पहला digital camera Kodak कंपनी ने ही बनाया था। इसमें फ़ोटो मेमोरी कार्ड में स्टोर होती थी। दुनिया का पहला DSLR camera जापानी कंपनी निकॉन ने सन उन्नीस सौ नवासी में लॉन्च किया था। आज भी शादी समारोह में फ़ोटो और वीडियो बनाने के लिए DSLR camera उपयोग किया जाता है। कैमरा मोबाइल फ़ोन में भी इस्तेमाल होता है। पहला mobile camera Sharp J S H zero four था, जो कि वर्ष 2000 में जापान की एक कंपनी ने बनाया था। पहला front camera mobile Sony Ericsson company ने सन 2004 में लॉन्च किया था। वर्तमान में digital camera ज़्यादातर उपयोग किया जाता है। इसका कारण इसमें नेगेटिव का उपयोग नहीं होता है। कैमरा आपके स्मार्टफोन में भी होता है, जिससे photography करना आसान होता है। वर्तमान में बेहतर क्वालिटी के कैमरे आ रहे हैं, जो किसी भी इमेज को साफ और अच्छी क्वालिटी में खींचते हैं। बहुत दूर से दृश्य को भी आसानी से जूम करके क्लिक किया जा सकता है। समय के साथ कैमरा का विकास हुआ, जो आकार में छोटा और क्वालिटी में बहुत बड़ा होता है।